हेलो, जय हिंद दोस्तों। आज के लेक्चर में हम ग्रेविटेशन को आगे कंटिन्यू करेंगे। This is a day two. हमने पोटेंशियल तक कल पढ़ा था, आज हम उसका सेकंड पार्ट कंप्लीट कर देंगे जिसका नाम है understanding of satellite motion. So heading हमारा यहाँ पे होगा understanding, understanding of satellite motion, satellite motion. यहाँ पे हम देखते हैं कि ये अर्थ है, अर्थ है, अर्थ है, अर्थ है, ओके। कोई SATELLITE को हमने लॉन्च किया यहाँ से, और आज के एंडिंग में हम देखेंगे SATELLITE इसरो कैसे लॉन्च करता है, कितने प्रकार के SATELLITE होते हैं और कितने स्टेजेस होते हैं और कैसे SATELLITE को लॉन्च किया जाता है। तो हमने यहाँ से SATELLITE ऊपर भेजा, अब ये घूमने लगा यहाँ पे, ठीक है। तो SATELLITE रिवॉल्व कर रहा है अर्थ के अराउंड। लेट्स से कि SATELLITE को हमने इसरो से श्रीहरिकोटा से भेज दिया। नाउ SATELLITE अपने ऑर्बिट, अपनी कक्षा में आ गया है। कक्षा कौन सी है उसकी? फिफ्थ स्टैंडर्ड, पांचवी कक्षा, क्या वो वाले कक्षा नहीं, ऑर्बिट को कक्षा कहते हैं। आर इसकी डिस्टेंस है अर्थ के सेंटर से, ठीक है। ये SATELLITE यहाँ पे दिखा देते हैं, SATELLITE वाह भाग रहा है SATELLITE वी वेलोसिटी से, ठीक है। अर्थ का मास एम है, अर्थ की रेडियस आर है, ठीक है। ये क्यों रिवॉल्व करता है भाई? पहले तो हमने इसको वेलोसिटी दी, ठीक है। वेलोसिटी देनी पड़ेगी, इसके अंदर छोटी सी बैटरी होगी, वो बैटरी पावर्ड इंजन होगा, वो उसको आगे भगाएगा, ठीक है। या जियो सिंक्रोनस इसमें आएगा तो ज़्यादा एनर्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अंदर सोलर पैनल लगे होंगे, वो उसको चार्ज करते रहेंगे, तो अपनी वेलोसिटी के साथ ये मस्त चल रहा है, ठीक है। तो because of gravitational force there is a net force acting on this SATELLITE which is towards the centre, that is gravitational force at each instant. So ये सर्कुलर मोशन कर रहा है उसके अराउंड, ठीक है। तो हमें इसकी वेलोसिटी जाननी है और इसके टाइम पीरियड कितना है एक चक्कर लगाने का, ठीक है। इसको अर्थ के अराउंड सर्कुलर मोशन भी करना है तो उसकी वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए। हमने कहा कि centripetal force is equals to क्या कर दो, centripetal force is equals to gravitational force कर दो, because this gravitational force is the only force which is providing necessary force which is required for circular motion, that is centripetal force जिसे कहते हैं, ठीक है। सेंट्रिपेटल फोर्स का फॉर्मूला हमें पता है, वो होता है M V square by R. Gravitational force between these two object, SATELLITE का मास स्मॉल एम, तो वो होगा G M capital M, capital M being the mass of the earth, this is E A R T H, mother earth, divided by इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, आर स्क्वायर। तो यहाँ पे आर हो जाएगा आर का स्क्वायर। चीज़ें कट हो जाएंगी, चीज़ें कट कर लेंगे यहाँ से, स्मॉल एम स्मॉल एम कट हो गया, एक आर एक आर चला गया। यहाँ से हमें वेलोसिटी मिल गई थी, यहाँ से हमें वेलोसिटी मिल गई इस SATELLITE की। So v is equals to वो कितना मिला, under root G capital M divided by R. This is the velocity of our Nanda Munna SATELLITE. With this velocity it is revolving around the earth orbit, ठीक है, नियर दी अर्थ। अब इसका टाइम पीरियड पूछ लेते हैं, तो ये फर्स्ट मिल गया मुझे जो चाहिए था, ठीक है। सेकंड हम बात कर लेते हैं इसके ऑर्बिटल पीरियड की।
टाइम पीरियड या ऑर्बिटल पीरियड जिसे हम कहेंगे, ठीक है, वो कैसे निकाला था हमने? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, कितना डिस्टेंस मतलब सरकमफ्रेंस इसका, ये सरकमफ्रेंस कितना होगा वो टू पाई आर, इतना उसको कवर करना है distance, that is two pi r circumference जितना, कितने वेलोसिटी से, वी वेलोसिटी से जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे वी की वेलोसिटी, वी जो है ये आंसर हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे। सो फाइनली हमारा रिजल्ट कुछ इस प्रकार दिख रहा है, two pi under root of G capital M और यहाँ पे R raise to three by two. फिर हमने कहा कि टाइम पीरियड और ये डिस्टेंस का कुछ रिलेशन है, दोनों साइड को स्क्वायर किया तो T square directly proportional to R cube, Kepler's के थर्ड लॉ को ये जस्टिफाई कर रहा है। सो टाइम पीरियड बढ़ता जाएगा जैसे जैसे SATELLITE का डिस्टेंस अर्थ के सरफेस से बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे अगर टाइम पीरियड टी वन था, यहाँ पे टाइम पीरियड टी टू है, so we can easily say T two is greater than T one क्योंकि उसका डिस्टेंस अर्थ से ज़्यादा होगा, ठीक है। कंसिडरिंग वेलोसिटी दोनों सिचुएशन में हमने क्या कर दी, सेम कर लिया। अभी आइए थर्ड पॉइंट हम देखते हैं। अगर मैं इसको फर्स्ट पॉइंट कहूँ या फर्स्ट पॉइंट कहूँ या इसको, इसको सेकेंड पॉइंट कहूँ या और थर्ड पॉइंट कहूँ या हम इधर, ठीक है। थर्ड पॉइंट में इसकी एनर्जी की बात करते हैं, ठीक है। मैंने अभी इसकी वेलोसिटी निकाली, मुझे इसका टाइम पीरियड मिल गया और उसका रिलेशन मिल गया रेडियस के साथ। Now I am interested to calculate its kinetic energy. Kinetic energy, इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हमने कहा हाफ एम वी स्क्वायर होगी। वी की वेलोसिटी, <laughs> वी का फॉर्मूला हमें पता है under root G M upon R, वो सब्सटीट्यूट कर देंगे यहाँ पे। तो देखो हाफ एम ये G capital M upon R ऐसे दिखेगा। मैं इसको ज़रा ढंग से लिखता हूँ, ये क्या हो गया, तो इसको लिखेंगे, ये आंसर कितना आएगा, आ, मैंने कहा कि ये आएगा half capital G capital M small M divided by R. This is the kinetic energy of the satellite which is revolving at a distance R from the earth surface, earth centre, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी मिल गई बबुआ। पोटेंशियल एनर्जी, इसके पास पोटेंशियल एनर्जी भी होगी क्या SATELLITE के पास? जी हाँ बिल्कुल होगी, क्योंकि ये क्या है, सिस्टम है, यहाँ पे अर्थ है और यहाँ पे मास है, ठीक है। इसका gravitational potential energy because of earth कितना होगा, which is at a distance R, minus होती है ना वो, minus G capital M small M divided by R, ठीक है। तो मेरे पास पोटेंशियल एनर्जी भी आ गई इस SATELLITE की इस पोजीशन में, ठीक है। फिर टोटल एनर्जी की भी बात कर लेते हैं। टोटल एनर्जी कितनी होगी, it is nothing but potential energy plus kinetic energy. इन दोनों को ऐड करेंगे कितना आंसर मिलेगा हमें, यहाँ पे ये half G M M upon R है, minus G M M upon R, so minus one plus one by two, तो ये आ जाएगी minus G M M upon two R, ठीक है। तो टोटल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी तीन हमें मिल गए। क्या इनके तीनों के बीच में कुछ रिलेशन है क्या? बिल्कुल, इन तीनों के बीच में कुछ रिलेशन मिलेगा हमें, ज़रूर मिलेगा। कि किस ढंग में लिखा था उसी ढंग में हम यहाँ पे लिखते हैं।
Twice the total energy. मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखता हूँ, अप्रोप्रिएटली निगेटिव साइन हम लगा देंगे। Two times of total energy is equals to two times of kinetic energy is equals to potential energy, ठीक है। मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड वाइज लिख रहा हूँ, जो निगेटिव होगी वो निगेटिव के साथ, जो पॉजिटिव होगी वो पॉजिटिव के साथ। कौन सी एनर्जी निगेटिव होती है भाई? ये निगेटिव होती है, ये पॉजिटिव होती है। पोटेंशियल एनर्जी कैसी होती है? निगेटिव होती है। काइनेटिक एनर्जी सिर्फ पॉजिटिव नंबर देता है, ठीक है। तो ये अंडरस्टैंडिंग हमें SATELLITE की क्या क्या मिली, वेलोसिटी, टाइम पीरियड का relation, kinetic energy, potential energy, total energy and the relation between this being things, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, हम बात कर लेते हैं इसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी होगी ना, या कभी-कभी हम इसको we not से भी दिखाते हैं ना ऑर्बिटल वेलोसिटी, क्योंकि मुझे अभी पता ना है तुम लोगों को एस्केप वेलोसिटी, तो दोनों का सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन सेम हो जाए, इसलिए मैं अभी क्या करता हूँ, एस्केप वेलोसिटी मुझे पढ़ाना है, तब मैं क्या करता हूँ इसको we suffix ई कर देता हूँ, मतलब सफिक्स में ई लिखा मतलब मैं एस्केप वेलोसिटी की बात कर रहा हूँ, ओ यहाँ पे लिख दिया मतलब ऑर्बिटल वेलोसिटी की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके ऑलराइट। <clears throat> तो पहली केस हम यहाँ पे लेते हैं, this is a case one, ठीक है। यहाँ पे मैं SATELLITE लेता हूँ या कोई, अ, पार्टिकल है जिसको हमें, अ, जो फिलहाल अभी बैठा है आराम से अर्थ के सरफेस पे, लॉकडाउन चल रहा है, बैठा है घर पे, ठीक है। अ, अर्थ है, अर्थ को थोड़ा सा पॉलिश किया जाए, ये अर्थ, ठीक है। ग्रीनरी काफ़ी कम बची है तो हम कम ग्रीनरी दिखाएँगे यहाँ पे, ग्रीनरी बढ़ानी है हमें अर्थ के अंदर, ठीक है। ओके सर, काम की बातें करो सर बच्चों से। Capital M is the mass of the earth and capital R is the radius of the earth. ये छोटा सा नन्ना मुन्ना सा पार्टिकल जिसका मास एम है, इसको हमें फेंकना है, इतने दूर फेंकना है कि इसकी वेलोसिटी दूर जाने के बाद जीरो हो जाए। इतने दूर फेंकना है कि अर्थ के इन्फ्लुएंस से ये चला जाए चला जाए, ठीक है, पूरे मोहमाया से पारे होके ये आ जाए यहाँ पे, ठीक है, इतना दूर आ जाए, इतना दूर आ जाए। हमने कहा कि इतना दूर, इतना दूर क्या कह रहे हो, उसको इन्फिनिटी कहो। इन्फिनिटी पे आने के बाद उसकी वेलोसिटी ये यहाँ पे ज़ीरो हो जाए, ये मुक्त हो जाए, इसको मुक्ति प्राप्त हो, काइनेटिक एनर्जी भी ज़ीरो हो जाए और उसकी पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो हो जाए। He should attain a state of mind, zero state of mind. क्या सर ठीक से बताओ, इसको अगर यहाँ से एस्केप करना है टू द इन्फिनिटी तो कितने वेलोसिटी इसको मैंने फेंकना चाहिए, वो वेलोसिटी को कहेंगे एस्केप वेलोसिटी। अर्थ के इन्फ्लुएंस से अगर उसको बाहर फेंकना है तो वो वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सोचने के लिए, इसकी समझ बढ़ाने के लिए हम अभी पहले देखते हैं कि इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है भाई। यहाँ पे ये जो यहाँ पे बैठा है अर्थ पे, उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, potential energy of mass M, let's say वो यू है, हम दिखाएँगे वो कितनी होगी, minus G capital M, small M is the mass of this, uh, particle जिसको हमें फेंकना है, डिवाइडेड बाय आर ई, या सिर्फ आर लिखता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो आर डिस्टेंस पे है ना, थोड़ा यहाँ पे होता तो हम लिखते वो small R, that is R plus H लिखते अगर एच हाइट पे होता तो। अभी कहाँ बैठा है वो? ऑन द सरफेस। कहाँ है ये? ऑन द सरफेस। कौन? वही ये पार्टिकल, सैटेलाइट, कुछ भी, ठीक है। अच्छा, निगेटिव साइन क्यों लिखते हैं वो भी पता है ना, बाउंड है ये ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, ठीक है। इसको एस्केप करना है अभी, तो पोटेंशियल एनर्जी तो लिख ली, to escape, to escape from earth's gravity, earth's gravity, ठीक है। तो अभी हम करेंगे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएँगे पोजीशन वन और पोजीशन टू में, ठीक है। क्या करा हमने? Using conservation of energy, C O E, conservation of energy. Potential energy initial plus kinetic energy initial is equals to potential energy final plus kinetic energy final, ठीक है। फाइनली मुक्त हो रहा है वो, सभी चीज़ें ज़ीरो हैं, पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो, काइनेटिक एनर्जी भी ज़ीरो हो जानी चाहिए उसको फाइनली। ऐसा कर सकते हैं, ये कितना ब्यूटीफुल फिनोमिना है ना, पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी दोनों स्केलर क्वांटिटी है, सिर्फ वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करते हैं। बीच रास्ते में क्या हुआ कोई लेना देना, ऐसा जाए ऐसा लेके जाए कोई इसे या कोई सीधा ऐसा जाए, कोई लेना देना है, because they are only depend on initial and final position. इसलिए कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी काफ़ी कन्वीनियंट जाता है बहुत सारे सिचुएशन को डील करने में, ठीक। इनिशियल इसकी पोटेंशियल एनर्जी बेटा minus G capital M small M upon R plus kinetic energy, किसी की एनर्जी से फेंकना पड़ेगा ना, तो हम कहते हैं लेट से वो है half M V E square, ये वी ई हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। जैसे सॉल्व करेंगे ये इधर चला जाएगा, पलटी मार लेगा ये, तो ये क्या बन जाएगा half M V E square is equals to G M M upon capital R. Chhotu <coughs> M cut जाएगा, small M small M cut हो गया, तो हमें वी ई मिल गई under root of two G M upon R, two G M upon R, ठीक है। सो जी एम अपॉन आर को हम लिख सकते हैं ना, हमें एक चीज़ पता है, बहुत सारी चीज़ें पता है वैसे हमें, G M upon R square, ठीक है। तो यहाँ से मैं जी एम को उठा के लिख सकता हूँ जी इंटू आर स्क्वायर इस सिचुएशन में, तो दूसरा फॉर्मूला बन जाएगा ना two into G into R, तो ये लगभग कितना आता है eleven point two kilometre per second, ऐसा हमें मिला आंसर, ठीक है। All right, so minimum earth के सरफेस से 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड से इस, अ, पार्टिकल को थ्रो करना है, irrespective of its mass, mass के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा ये, ठीक है। और इससे बड़, इससे ज़्यादा होगा एस्केप वेलोसिटी, इससे या इससे ज़्यादा होगी तो ये निकल जाएगा यहाँ से, इट विल एस्केप। मिनिमम कितनी होनी चाहिए, is equals to under root two G R, उससे ज़्यादा होगी तो बहुत अति उत्तम, निकल जाएगा ये अर्थ से, एस्केप हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है, अभी सेकंड केस में हम ऐसा करते हैं, ये तो स्टेशनरी था, बैठा था ऑन द सरफेस, ठीक है। केस टू में हम क्या करते हैं, केस टू यहाँ पे हम लेके आते हैं केस टू को, जहाँ पे ये सैटेलाइट वह अभी कंसिडर करते जो पार्टिकल अर्थ के सरफेस पे बैठा था वो भी रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, उसको नाम देते एस्केपिंग ऑफ ए SATELLITE. पहले तो रेस्ट पे था ना, अभी इसको रिवॉल्व करवा देते हैं। ये अर्थ, धरती माँ और SATELLITE रिवॉल्व कर रहा है। पहले वो कोई पार्टिकल हमने यहाँ लिया था ना, ये मस्त बैठा था यहाँ पे, ठीक है। अभी वो पार्टिकल नहीं, SATELLITE है। SATELLITE क्या कर रहा है, उड़ के यहाँ पे गोल गोल घूम रहा है, ठीक है। चॉकलेट शेप का SATELLITE वी वेलोसिटी से चल रहा है, ठीक है। आर डिस्टेंस पे है, उसका जो रिवोल्यूशन है आर पे, वही सभी घिसी पिटी चीज़ें एम और ये आर, ठीक है। अभी फ्रेश चीज़ यहाँ पे देखो, ठीक, ये रिवॉल्व कर रहा है ना अभी वी नॉट मतलब ऑर्बिटल वेलोसिटी से, वो कितनी होती है orbital velocity, previous to previous slide में हमने देखा G M upon small R जितनी होती है, ठीक है। अभी इसकी इच्छा होगी नहीं यार मैं जाता हूँ, अभी बोर हो गया घूम घूम के, यार कितना घूमेंगे यार, बोर हो गया। Now this SATELLITE, uh, wants to move out of this gravitational influence, तो उसको निकलना है यहाँ से, उसको भी इन्फिनिटी मुक्ति पानी है इसको भी, तो ये कुछ वेलोसिटी बढ़ाना चाहेगा। अगर ये वेलोसिटी कम करेगा खुद की तो हो सकता है गिर जाए अर्थ के ऊपर या कुछ अपना इलिप्टिकल पाथ से ये चला जाए। हम इसकी वेलोसिटी इतनी ट्रिगर करनी, इतना एक्सेलरेट करनी इसकी वेलोसिटी या इंक्रीज करनी ताकि ये एस्केप हो जाए यहाँ से। तो हमने कहा ऐसा करना है क्या, फिर रुको क्या करो हमें बताओ, जो हमने लास्ट में किया था यही चीज़ यहाँ से लेके आते हैं, to escape from earth gravity, ये चीज़ करनी पड़ेगी हमें फिर से। हमने इसको कॉपी किया, यहाँ पे लगा दिया, कर दिया पेस्ट। बताओ इसकी इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी इसके पास कितनी होगी। तो बच्चों ने बोला, क्या बोला बच्चों ने, minus G M small M upon small R लेंगे ना, अभी आर डिस्टेंस पे है, स्मॉल आर डिस्टेंस पे। लास्ट टाइम क्या लिया था बाय द वे, हमने लिया था कैपिटल आर क्योंकि वो अर्थ के सरफेस पे ही था। अभी कहाँ उड़ रहा है, small R, that is small R को क्या लिख सकते हैं, capital R plus H height पे ये चल रहा है। तो आर प्लस एच इतना लिखना तो हम जानते हैं ना, अगर कोई नहीं जानता तो उसको लिख दो यहाँ पे R plus H, small R is nothing but R plus H. कोई ये भी नहीं जानता कि एच क्या है, इसकी सरफेस से हाइट एच है, किसकी, कौन है ये, SATELLITE है, SATELLITE की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। So back to this one. So initial इसकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे कितनी है, minus G M upon small R plus, इसको लेके जाना है हमें, ठीक है। तो इसने वेलोसिटी कितनी बढ़ानी चाहिए वो हमें निकालनी है यहाँ पे, ठीक है। सो मैंने क्या half M into let से ये वी एस्केप वेलोसिटी इसने चलना चाहिए, फाइनली पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो हो जाए और काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाए। तो यहाँ से हम निकालते हैं, ये हो जाएगा half M V E square. Remember last time हम हाफ एम वी नॉट लिखा था वहाँ पे, वेयर इज दैट, ये हम्म, हाँ ये वी लिखा था लेकिन वो अर्थ के सरफेस पे था, सॉरी, ओके। यहाँ पे अभी एच हाइट है मतलब आर डिस्टेंस पे, इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा capital G capital M small M upon R, ठीक है। स्मॉल एम स्मॉल एम तो कट जाएगा यहाँ से, ये गया, ये भी गया यहाँ से। एस्केप वेलोसिटी मुझे मिल जाएगी which is equals to under root of two G M upon R, under root of two G M upon. मैंने कहा एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, होल्ड ऑन होल्ड ऑन, ये कुछ जाना पहचाना है यार, ये अंडर रूट में जी एम अपॉन आर. हमने कहा ओ भाई साहब ये तो ऑर्बिटल वेलोसिटी है, तो हमें यहाँ से एक रिलेशन मिला escape velocity is equals to root two into orbital velocity. So we got one relation कि कितनी स्पीड इसने बढ़ानी चाहिए अभी, रूट टू टाइम्स जो स्पीड से वो प्रदक्षिणा लगा रहा है उसके रूट टू टाइम्स इसने स्पीड बढ़ानी चाहिए, ठीक है। <coughs> तो कभी-कभी ये <coughs> क्वेश्चन भी पूछते हैं कि उसने कितनी वेलोसिटी इंक्रीज करनी चाहिए, परसेंटेज इंक्रीज कितना होना चाहिए, वो सवाल हमने क्लासरूम में भी किया था। So increase
sir root two times earth की ग्रेविटी से एस्केप करने के लिए।
अर्थ के ग्रेविटी से नहीं, ये जो रिवॉल्व कर रहा है उस वेलोसिटी से रूट टू टाइम्स और उसने मल्टीप्लाई करनी चाहिए खुद की वेलोसिटी, ठीक है, तब ये चला जाएगा, एस्केप हो जाएगा। इट विल टेक पैराबोलिक और hyperbolic path, it will go out and escape it from the earth influence.
Okay.
So increase in velocity that is delta V हमें निकालने, वो आ जाएगी root two minus one into V naught.
okay.
तो ये हमने निकाला था zero point four one four V naught, percentage में कितना है ये forty one point four percent of orbital velocity. इतनी 41% लगभग 41-42% वेलोसिटी को उसने बढ़ाना चाहिए जो वेलोसिटी से ये चल रहा है, तो उसकी एस्केप हो जाएगी, गाड़ी निकल पड़ेगी, ठीक है। बाय द वे कितना होता है ये, ये डिपेंड करेगा कितने हाइट पे हम रिवॉल्व करते हैं। 11.2 कुछ हमने निकाला था आंसर, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, उसका 41.4% इंक्रीज कर देंगे तो एस्केप वेलोसिटी मिल जाएगा, ठीक। फिर हमने एक बात यहाँ पे डिस्कस की थी नेक्स्ट पॉइंट पे, कितना पॉइंट है ये, अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, 1 2 and this is third point, let's say motion of satellite, motion of satellite, ठीक। तीन केसेस की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे। अर्थ के अराउंड कोई प्लैनेट कितने वेलोसिटी से, कौन से ट्रैजेक्टरी से रोटेट करेगा अर्थ के अराउंड, हम उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। इसका मास एम, रेडियस आर, ठीक है। अगर किसी, अ, पार्टिकल की स्पीड है ऑर्बिटल वेलोसिटी से कम है, if v is less than v naught, तो वो कौन सा पाथ लेगा, वो पाथ लेगा इलिप्टिकल, ठीक है, या वो गिर जाएगा अर्थ के सरफेस पे। अ, where is that location, let's say ये पार्टिकल चल रहा है यहाँ से, एक तो वो चांसेस है बहुत कम वेलोसिटी उसकी है तो वो गिर जाएगा, या उसकी वेलोसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है लेकिन ऑर्बिटल वेलोसिटी से कम है तो it will revolve in elliptical path, ठीक है।
ये तो पहली सिचुएशन हुई। अगर SATELLITE की या इस पार्टिकल की वेलोसिटी इफ ऑर्बिटल वेलोसिटी जितनी है तो वो क्या करेगा, यहाँ पे सर्कुलर पाथ परफॉर्म करेगा। सर्कुलर पाथ से वो अर्थ के अराउंड घूमेगा। तो that particle will perform a circular motion if this particle has velocity is equals to orbital velocity with earth as a its centre, ठीक है। तो ये सर्कुलर मोशन करेगा। थर्ड सिचुएशन, थर्ड सिचुएशन अगर इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, इसकी वेलोसिटी कितनी है, इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज़्यादा है, लेकिन इसकी एस्केप वेलोसिटी से कम है, तो ये फिर भी इलिप्टिकल पाथ में घूमेगा, लेकिन इस बार उसका जो इलिप्टिकल पाथ होगा थोड़ा बड़ा होगा, ये ऐसा घूमेगा, उसकी वेलोसिटी थोड़ी ज़्यादा होगी, गंग, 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 स्पीड बढ़ाई उसने ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज़्यादा, लेकिन एस्केप वेलोसिटी से कम, ठीक है, मतलब 21% ही बढ़ाया, तो ये इलिप्टिकल पाथ करेगा। अब उसने सोचा कि अभी चलो निकल जाते, gang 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 gang, 41.14% उसकी वेलोसिटी अगर उसने बढ़ा दी, लेट्स से वो वेलोसिटी बढ़ गई या इक्वल टू हो गई एस्केप वेलोसिटी, तो वो लेगा पैराबोलिक पाथ या हाइपरबोलिक पाथ। हाइपरबोलिक पाथ अगर exactly equal to escape velocity से चलता है तो पैराबोलिक पाथ से ये उड़ जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो ये v is equals to v या हाइपरबोलिक पाथ लेके निकलेगा अगर उसकी वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी से भी ज़्यादा रहेगी तो, ठीक है। ये सिचुएशन में क्या हो रहा है, ये एस्केप हो रहा है, escape from gravitational influence of planet, ये बात हमने यहाँ पे की थी, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हो गया, ठीक है। हम आगे चलते हैं, ये लास्ट बीट है केपलर्स लॉ, हेडिंग यहाँ पे होगा fourth point, Kepler's law of planetary motion, ठीक है। केपलर ने क्या कहा कि एक्चुअली, एक्चुअली में क्या हो रहा है, अर्थ और सन के ट्रेजेक्टरी और उनके मोशन के बारे में ये बता रहे थे। भैया शेप बनाओ ना, क्या प्रॉब्लम है, व्हाट इज द प्रॉब्लम। हाँ, ये इलिप्टिकल शेप में कुछ हमने ड्रॉ किया, थोड़ा बड़ा कर देते हैं यहाँ पे, ओके फाइन, ठीक है। थोड़ा ज्योमेट्रिकल बातें मैं यहाँ पे कंप्लीट कर दूँ, ये एक और, आ, हाँ बढ़िया बढ़िया, ठीक। तो केपलर भाई साहब ने क्या कहा, केपलर ने कहा कि देखो भाई, अगर सन यहाँ पे कंसिडर करते हैं, sun is here, this is sun, ठीक है, अर्थ यहाँ पे लेते हैं हम, ये से ये अर्थ यहाँ पे है, this is earth here, earth, ठीक है। तो अर्थ को देखा, तो उसके दिल में एक ख्याल आया कि यार मेरा पाथ कैसा है सन के अराउंड। तो अर्थ ने जवाब दिया, यार मैं तो इलिप्टिकल पाथ में घूमती हूँ। Earth revolves in elliptical path around the sun, ठीक है। तो इलिप्टिकल पाथ में घूमती है मतलब ये शेप को इलिप्स कहते हैं। तो हमने कहा कि इलिप्टिकल पाथ में घूमती है। जैसे सर्कल का सेंटर होता है, सर्कल की रेडियस होती है, सर्कल का डायमीटर होता है, सर्कल की कॉर्ड होती है, सर्कल को टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। वैसे इलिप्स का क्या बताते हैं भाई? हम कहते हैं कि इलिप्स को होता है फोकस, दो फोकस होते हैं तो प्लूरल फॉर्म में उसको फोकाई कहते हैं, ठीक है। तो ये सन का ये जो लोकेशन है ना, इसको कहते हैं कि ये फोकस है, दिस इज फोकस, ठीक है। और एक फोकस यहाँ पे होता है, तो दो सन तो नहीं होते, तो हम एक ही फोकस दिखा रहे हैं यहाँ। ओके, यहाँ पे क्या चीज़ होती है, लेट्स से कि अर्थ यहाँ से यहाँ पे आ रही है, यहाँ से ए पोजीशन से अर्थ बी पोजीशन पे आती है। मैं थोड़ा बाहर से दिखा देता हूँ, ए पोजीशन से बी पोजीशन में आती है, ठीक है। तो केपलर ने पहले तो कहा कि यार देखो मेरे तीन लॉ हैं, ठीक है। कितने लॉ है उसके? तीन लॉ। फर्स्ट लॉ क्या कहता है, यहाँ पे हम लिखते हैं फर्स्ट लॉ। केपलर के फर्स्ट लॉ में उसने जानकारी दी जिसका नाम था law of orbit. Law of orbit मतलब earth revolves in a elliptical order around the sun where the sun is at the focus, ठीक है। यहाँ पे दो चार बातें हमने की थी कि ये जो डॉटेड लाइन मैंने बताई है, दैट दिस डॉटेड लाइन, इसको कहते हैं हम मेजर एक्सिस, इसको कहते हैं हम मेजर एक्सिस। जैसे डाई रेडियस होती है ना सर्कल की, सेम ही होती है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कोई भी निकाल। एलिप्स का शेप कैसा है, चपटा है ऊपर से, यहाँ से थोड़ा फैला हुआ है, ठीक है। तो ये थोड़ी लेंथ कम है, इसको कहते हैं हम माइनर एक्सिस, माइनर एक्सिस, ठीक है। फिर ये डिस्टेंस कुछ होता है, ये इस डिस्टेंस को हम कहते हैं ए, इसको कहते हैं semi minor, semi minor axis या सेमी माइनर एक्सियल डिस्टेंस, और इस डिस्टेंस को कहते हैं B, that is half the distance of minor axis, this is called as semi minor axis या उसका डिस्टेंस, ठीक है। दो बातें यहाँ पे और समझना ज़रूरी है। जब अर्थ यहाँ पे, लेट्स से अर्थ जब यहाँ पे थी, यहाँ से निकली, ड्र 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 चल रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है अर्थ, अर्थ से उसका डिस्टेंस सबसे ज़्यादा है, अर्थ से डिस्टेंस इसका क्या है, सबसे ज़्यादा है ये पॉइंट पे। इस पॉइंट को हमने कुछ नाम दिया, इसको नाम दिया अप्पू पप्पू, क्या है, एपीहेलियन, एपीहेलियन पॉइंट। इस पॉइंट को नाम दिया एपीहेलियन पॉइंट, मतलब सन से जब प्लैनेट का डिस्टेंस सबसे ज़्यादा होगा तो वो कहाँ पे है भाई, मैं एपीहेलियन पे हूँ, ठीक है, ऑलराइट। तो एपीहेलियन पॉइंट जो अर्थ की वेलोसिटी होती है वो वी, वो सबसे कम होती है, मिनिमम होती है। एपीहेलियन पॉइंट पे स्लो चलती है अर्थ, ठीक है। और ये दूसरा है, ये दूसरा पप्पू होता है perihelion point, perihelion point. Perihelion point मतलब सन से उसका डिस्टेंस काफ़ी नज़दीक। अर्थ को फ़ोन किया, का अर्थ यार मैं जल्दी में हूँ, मैं सन के पास हूँ, मतलब उसकी वेलोसिटी पेरीहेलियन पॉइंट पे सबसे ज़्यादा होती है, तेज चलता है यहाँ पे वो, ठीक है। ये बात हमें यहाँ से समझे, ठीक है। फर्स्ट लॉ की जानकारी हमें मिली। हम चलते हैं अभी सेकेंड लॉ समझने में, ठीक है। सेकेंड लॉ के लिए मुझे लगता है मैंने ना और दूसरी डायग्राम निकालनी चाहिए। तो फर्स्ट लॉ था, हम अभी सेकेंड लॉ में चलते हैं। एकदम गर्मा गर्म फ्रेश मोशन के लिए एक डायग्राम हो जाए। ये कलर अच्छा नहीं है, ये कलर से हम निकालेंगे यहाँ पे। अरे क्या रे, अरे ओके, इसी को कर लेते कॉपी, यहाँ पे डाल देते पेस्ट कर, ठीक है। ये डॉटेड लाइन दो चाहिए मुझे यहाँ पे और ये यहाँ पे। सेकेंड लॉ कहता है, यहाँ पे हेडिंग भी दे देंगे इसका, सेकेंड लॉ है, what we are expressing is the second law, second law, ठीक है। सेकेंड लॉ को कुछ नाम है, इसको कहते हैं law of area, law of areas. कहना क्या चाहते हैं ये? ये कहना चाहते हैं कि मान लो कि अर्थ कहीं यहाँ पे है, ए पोजीशन से वो बी पोजीशन पे आती है डेल्टा टी टाइम में, डी टी टाइम में। सन साहब यहाँ पे बैठे हैं, उनसे अगर हम डिस्टेंसेस मेजर करें उसकी फर्स्ट और फाइनल पोजीशन का, अगर यहाँ से मैं, यार ये स्ट्रेट लाइन क्यों दिक्कत दे रही है मुझे, यहाँ से हाँ मिल गए ये, और यहाँ से ये हम जोड़ दे देंगे, ठीक है। तो ये जो एरिया है वो स्वेप्ट कर रहा है, उसको मैं थोड़ा हाईलाइट कर लूँ। ये जो एरिया यहाँ पे बन रहा है, ये वाला एरिया उसने जो स्वेप्ट किया है मतलब बनाया है सन को मद्देनज़र रखते हुए, ये वाला जो एरिया है, वो जो एरिया है उसको थोड़ी देर के लिए हम ए वन मान लेते हैं। थोड़ी देर के लिए उसको मैंने क्या माना, A one is the area cover, किसमें, डी टी टाइम में उसने कवर किया। हमने कहा यार अभी थोड़ा सा अर्थ जब नज़दीक आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी, ये सी पॉइंट यहाँ से यहाँ मान लेते हैं, ये भी सेम टाइम है। कितना टाइम है ये, डी टी, जितना टाइम में ए टू बी यहाँ पे गई है वही सेम टाइम हमने लिया। और यहाँ मतलब यहाँ पे अगर दो सेकंड लेते तो जब वो नज़दीक आएगा सी टू डी तब दो सेकंड का उसका मोशन हम देख रहे हैं, ठीक है। उसको हमने जोड़ दिया इसके साथ, और वो जो एरिया कवर कर रहे हैं उस एरिया को मैं यहाँ पे शेडेड कर देता हूँ, ये वाला। तो ये देखा गया कि ये जो दोनों एरियाज है, कहीं पे भी देखना, not necessary at this particular यहाँ पे और यहाँ पे, तुम यहाँ का कंपेयर करो इसके साथ, यहाँ का कंपेयर करो इसके साथ, लेकिन टाइम सेम रखना। मैं इसको एरिया ए टू मान लेता हूँ यहाँ पे। तो सेकेंड लॉ ने ये कहा कि भैया ये जो तुम एरिया कवर कर रही ना, कोई भी planet, not only earth, any planet which covers equal area in equal time, ये जो एरिया है और ये जो एरिया है डेल्टा टी टाइम में अगर नापा गया तो वो एरिया सेम निकला। इसको इन्होंने कहा rate of area sweeping by rate of area area swept by swept by planet are equal in equal intervals, in equal interval. इसको बोला गया ए अपॉन डी ए कर देंगे, ये छोटा एरिया है ना काफ़ी, इसको डी ए वन और डी ए टू कर देते हैं क्योंकि छोटा सा ही एरिया हमने कंसिडर किया। So D A one upon D T is equals to D A two upon D T, इसको कहेंगे हम एरियल वेलोसिटी। इसको क्या कहेंगे हम? Aerial velocity. तो एरियल वेलोसिटी कैसी होती है भैया? कांस्टेंट होती है। ये सेकेंड लॉ है केपलर का कि ये जो सब चीज़ हमने मेंशन की है उसको हमने एक वर्ड में पूरा डिफाइन कर लिया कि aerial velocity of the planet around the sun is constant. कोई फॉर्मूला तो होगा इसका? हमने कहा हाँ फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है उसका? मैथमेटिकल फॉर्म लिखते हैं। D A upon D T को क्या कहेंगे? एरियल वेलोसिटी। वो कैसी होती है? कांस्टेंट होती है। कुछ फॉर्मूला होता तो होगा F is equals to M A जैसा हमने कहा हाँ इसका फॉर्मूला होता है एल अपॉन टू एम, और एक फॉर्मूला होता है पाई ए बी अपॉन टी। इनको याद रखना, ठीक है। और यहाँ पे जब कभी हमें ए निकालने की कभी कभार ज़रूरत पड़ती है, हम T square is directly proportional to A cube, ठीक है वो थर्ड में बताऊंगा, ठीक है। तो this is the explanation of the second law which we have given just right now. ये इसका मैथमेटिकल फॉर्म है, ठीक है। एरिया अपॉन टाइम, इसको एरियल वेलोसिटी नाम दिया भाई। हम थर्ड लॉ देखते हैं। थर्ड लॉ यही कहीं कवर कर लेंगे, जगह छोटी कर लेते हैं। थर्ड लॉ छोटू सा है एकदम, छोटा पैकेट है एकदम, छोटा पैकेट के लिए थोड़ी ही जगह लगेगी, ज़्यादा जगह नहीं लगेगी, ठीक है। हम थर्ड लॉ को देखते हैं। What is third law? यहाँ पे हमने लिखा केपलर का ये लास्ट थर्ड लॉ है, थर्ड लॉ, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं law of orbit, law of orbit या law of orbit, law of periods कहते हैं इसे, ठीक है, लॉ ऑफ पीरियड्स। ये क्या कहता है ये भाई देखो भाई, इनका कहना है कि T square is directly proportional to A cube. A क्या होता है? What is A? A is a semi minor axis का डिस्टेंस। कभी कभी ए निकालने में दिक्कत होती तो ए इज इक्वल्स टू ले लेते हैं हम R one plus R two divided by two, ठीक है। ये और ये दोनों चीज़ों से ये थर्ड लॉ डिफाइन होता है टाइम पीरियड का, ठीक है। जो हमने पीछे निकाला टाइम पीरियड, वही टाइम पीरियड हमने यहाँ पे यूज़ किया। तुम कहोगे ऐसा आर वन आर टू क्या है? आर वन आर टू क्या है? R one R two, R one is the distance of sun from its the least perihelion point, that is R one. Sun का एपीहेलियन से जो डिस्टेंस है उसको कहते हैं हम are to. कभी-कभी ये डिस्टेंसेस गिवन होते हैं R one and R two, तो हमें ए पता करना होता ही है, तो इसको मीन हम ले लेते हैं R one plus R two divided by two, ठीक है। ऑल राइट, चलो हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हम जियो स्टेशनरी SATELLITE की तरफ बढ़ते हैं। फिफ्थ पॉइंट हम यहाँ पे लिख लेंगे जियो स्टेशनरी SATELLITE।
जियो सिंक्रोनस भी कहते हैं कई बार, लेकिन इसको जियो स्टेशनरी नाम से हम पुकारेंगे, जियो स्टेशनरी SATELLITE, ठीक है। क्या होता है जियो स्टेशनरी SATELLITE? अर्थ को पहले हम ड्रॉ करते हैं यहाँ पे, लेट मी ड्रॉ अर्थ, ठीक है, ये अर्थ है, ठीक है, ठीक है सर। और यहाँ पे आ, ये इसका हम्म, हम यहाँ पे दिखते हैं इक्वेटर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, ये इक्वेटर लाइन है। तो इक्वेटर लाइन पे अगर कोई SATELLITE मूव करता है, इक्वेटर लाइन पे कोई SATELLITE मूव करता है, शेप अगर ड्रॉ हो जाए ना, हाँ हाँ क्या बात है, हम इक्वेटर लाइन को हटा देते हैं, थोड़ा यहाँ पे आ जाए, ठीक है। SATELLITE अगर यहाँ मूव करेगा तो उसको कहेंगे जियो स्टेशनरी SATELLITE, इतना सिंपल है। लेकिन उसका डिस्टेंस कितना होना चाहिए, उसका डिस्टेंस हमें बताना होगा। ये SATELLITE है, रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, ये अर्थ का एक्सिस है या पोल, पोलर एक्सिस, वो रिवॉल्व कर रही है, उसके साथ साथ ये क्या करेगा, ये भी रिवॉल्व करेगा, ठीक है। ये इक्वेटर है ना, इक्वेटोरियल ऑर्बिट कहेंगे इसे। सो जियो स्टेशनरी SATELLITE हमेशा इक्वेटोरियल ऑर्बिट पे ही प्रदक्षिणा लगाते हैं अर्थ के साथ साथ, ठीक है। अर्थ का मोशन होता है west to east, west to east move करती है अर्थ, और ये SATELLITE भी, SATELLITE भी, जियो स्टेशनरी SATELLITE भी अर्थ के साथ वही दिशा में मूव करेगा, वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है। ऑलराइट, उसका डिस्टेंस कितना होगा, वो हाइट मुझे देखनी है कि अर्थ के सरफेस से ये अगर हाइट मुझे पूछी है, ये कितनी हाइट है, कितने हाइट पे उसको भेजोगे ताकि अर्थ का जो टाइम पीरियड होता है ना 24 आवर, इसका भी टाइम पीरियड कितना हो जाए, 24 आवर हो जाए SATELLITE का, ठीक है। तो केपलर्स का थर्ड लॉ हमने लिया, केपलर्स का third law, Kepler's third law ये क्या कहता है कि देखो मेरे पास फॉर्मूला है टाइम पीरियड का, T square is equals to वो होता है four pi square upon G M into R plus H का होल स्क्वायर, ठीक है। हाँ, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे and when you simplify you get H की वैल्यू लगभग हो जाती है 3600 किलोमीटर्स, 3600 और एक ज़ीरो, एक ज़ीरो कम पड़ गया भाई, 36,000 किलोमीटर ऊपर SATELLITE को लेके जाना है और उसको फिर बोलना है कि रिवॉल्व कर अर्थ के साथ, तब उसका टाइम पीरियड जाके कितना हो जाएगा, 24 आवर। इसका मतलब क्या है कि SATELLITE को अगर मैंने दिल्ली से छोड़ा है, ठीक है, या कहीं से मैं श्रीहरिकोटा से छोड़ता हूँ और उसको मैंने ऐसा अलाइन कर दिया कि ताकि ये पूरी नज़र दिल्ली पे रखे, तो जैसे जैसे अर्थ घूमेगी वैसे वैसे ये उसके साथ घूमेगा, तो उसका हमेशा निशाना दिल्ली की तरफ रहेगा कि दिल्ली में क्या हलचल चल रही है, उसका डेटा या जो पर्पज़ के लिए हमने उसको भेजा है वो वहाँ पे कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा। This is called as geostationary SATELLITE, ठीक है। तो ये टॉपिक में इतना ही था। अभी हम।